शिव का तांडव हो रहा है और जो शिव का तांडव कर रहा है ना, वही वही सत्ता में बैठेगा और वही सत्ता को चलाएगा उद्धव। जो बाला साहब ठाकरे ने जो देश दिया था इस देश को, अगर एक दहाड़ मार देता था, पाकिस्तान कश्मीर के वो आतंकवादी कांपने लगते थे। और आज कांग्रेस की राजनीति दोगली राजनीति होती है। सत्तर साल के अंदर उसने दोगली राजनीति की है और वो करती रही है।
दलाल, कांग्रेसी, वो सड़े मुंह वाला कैंसर का मरीज के सिपाही आग लगा रहे हैं। वो शिवसेना नहीं है। शिवसेना कभी धर्म के साथ घात नहीं कर सकता, प्रतिघात नहीं कर सकता। धर्म के साथ खड़ा होने वाला शिवसेना होता है।
महाराष्ट्र की सियासत अब कौन बनेगा सीएम या उद्धव सरकार बचेगी या गिरेगी, इस पर नहीं रह चुकी है। महाराष्ट्र की सियासत अब शिवसेना का नेतृत्व कौन करेगा इस पर जा टिकी है, क्योंकि eknath shinde के पास दो तिहाई से ज़्यादा विधायक हैं और शिवसेना uddhav thackeray के पास बहुत ही कम विधायक है। अब देखने वाली बात यह होगी, और घमासान इस बात पे है कि बाला साहब ठाकरे की जो विरासत है उस पर घमासान है कि उसका नेतृत्व कौन करेगा। इसी पर आज हम बातचीत करेंगे सीधे जनता से कि जनता महाराष्ट्र के बारे में क्या सोचती है। जो इस वक्त सर महाराष्ट्र में हो रहा है, इसे पूरे मामले को कैसे देखते हैं?
हर बाप अपना उत्तराधिकार सौंपते हुए अपने बेटे से यह अभिलाषा रखता है कि मेरे आने वाली पीढ़ी मेरे सपनों को आकार देगी, विकास साकार करेगी। लेकिन जब औलाद ही अपनी पेड़ को जड़ से काटने पे उतारू हो जाए तो वो शिवसेना नहीं, सौ सेना में परिवर्तित हो जाती है। uddhav thackeray ने अपने बाप की पगड़ी एक नर्तनी, नर्तकी बार बाला के कदमों में गिरवी रख दिया। वह शिवसेना जिसका नाम सुनने पे ही हमें गौरव की अनुभूति होती थी, आज उस सौ सेना का नाम सुनने के बाद मन घृणा से अभिभूत हो जाता है कि हे मन, ऐसा नालायक औलाद संसार में हिंदुत्व में हिंदुओं को किस कभी ना दे। मुसलमान में तो मैंने हमेशा देखा है बाप की हत्या करके राज्य को हड़प लेना, लेकिन हमारा तो संस्कार ही बाप के एक आदेश पे राज्य का त्याग कर देना, भाई का खड़ाऊ लेकर के राज्य को चलाना। तो शिवसेना आज सौ सेना में परिवर्तित क्यों है? जो ज्ञानवापी में शिव के साथ नहीं, वो कैसी शिवसेना? महाराष्ट्र के अंदर कुछ दलाल कांग्रेसी, वो सड़े मुंह वाला कैंसर का मरीज के सिपाही आग लगा रहे हैं, वो शिवसेना नहीं है। शिवसेना कभी धर्म के साथ घात नहीं कर सकता, प्रतिघात नहीं कर सकता। धर्म के साथ खड़ा होने वाला शिवसेना होता है और जो धर्म के विपरीत चला जाए वो कांग्रेस या वो दलाल सड़े हुए मुंह का कैंसर होता है। तो आज जो महाराष्ट्र के धरतों पे उत्पात मचा रहे हैं वो शिव सैनिक नहीं। आपने देखा होगा कई जगह पथराव करते हुए हिंदू का रूप धर के आते हैं और पथराव करते हैं, लेकिन ऐसे ही षड्यंत्र शिव सैनिकों के साथ हो रहा है। वो इस्लामिक विचारधारा के कांग्रेसी लोग शिवसेना की पगड़ी पहन करके शिवसेना को बदनाम करने के लिए eknath shinde के खिलाफ खड़े हैं। हिंदुस्तान के धरती के हर वह हिंदू आज एकनाथ के साथ खड़ा है और खड़ा रहेगा, क्योंकि हमारे दिलों में, हमारे दिमाग में कोई बसता है तो बाला साहब ठाकरे बसते हैं। ये ठाकरे नहीं जो ठोकरों में जीना चाहिए, इसे तो हिंदुत्व को ठोकर मार के निकाल देना चाहिए। आज पूरा हिंदुस्तान एकनाथ के साथ है और शिवसेना का मालिक भी eknath shinde होगा।
लेकिन uddhav thackeray कह रहे हैं कि नेतृत्व तो हम ही करेंगे, क्योंकि जो वारिस हैं, जो बाला साहब ठाकरे के वारिस हैं, वो उस आधार पर इस बात को
बिल्कुल करेंगे कोई सख्त, जैसे कांग्रेस का एक चर्सी राहुल गांधी कर रहा है कांग्रेस का, जिस कांग्रेस का पूरा साम्राज्य भारत में था वो सिमट के खत्म हो गया, तो वैसे ही चार शिव सैनिकों, चार सौ सैनिकों को लेकर के uddhav thackeray भी सौ सेना चलाएगा, लेकिन शिवसेना का मालिक तो eknath shinde ही होगा।
कैसे देखते हैं आप? ये कहते हैं कि eknath shinde ही ठीक है महाराष्ट्र या शिवसेना के लिए।
देखिए, सबसे पहली बात तो आप ये सोच लीजिए, जो Bal Thackeray थे वो हमेशा राम मंदिर के ऊपर लड़ते रहे, और इसका पुत्र किस बात पर लड़ रहा है, उसको शर्म नहीं आती? पतन तो उस दिन इसकी राजनीति का हो गया था जिस दिन नवनीत राणा को, रवि राणा को हनुमान चालीसा के लिए इसने अरेस्ट कराया। इसका पतन होगा। और महाभारत के अंदर जिस प्रकार से शकुनी का वध हुआ था ना, उसी प्रकार शरद पवार का होगा। उसके बाद एक निपुंसक करने के लिए कांग्रेस को लाया। कांग्रेस की राजनीति दोगली राजनीति होती है। सत्तर साल के अंदर उसने दोगली राजनीति की है और वो करती रही है, लेकिन वो भूल गई है कि अब हिंदुस्तान में हिंदुत्व जग चुकी है, हिंदू राष्ट्रीय बनने जा रहा है। जहां जहां राहुल की सरकार होगी, जहां जहां सोनिया की सरकार होगी ना, इसी प्रकार से उसका पतन होगा, उसको कोई नहीं रोक सकता। और पहले भी शिवाजी के जो भक्त थे ना, उन्होंने ही झंडा उठाया था और फिर से वो झंडा उठाएंगे और उद्धव को बहुत भारी पड़ेगा। इस कांग्रेस की गोद में बैठना, इस शरद पवार की गोद में बैठना, अब क्या करेगा? कुर्सी तो गई, अभी मैं आपकी बात सुन रहा था कि वो कह रहे थे कि कमान तो मेरे हाथ में रहेगी। कहां लिखा है? क्या वो अपने पिता के पद चिन्हों पर चला? नहीं चला। जो बाला साहब ठाकरे ने जो उपदेश दिया था इस देश को, अगर एक दहाड़ मार देता था, पाकिस्तान कश्मीर के वो आतंकवादी कांपने लगते थे। और आज, आज क्या हो रहा है? भूल गया जिस पथ पर तुम्हारे पिता ने तुम्हें चलाया, आज क्यों नहीं चलते? और देखा ना किस किस प्रकार से मुंह के बल गिरा है, ऐसे ही गिरेगा। उन्होंने राम मंदिर के लिए, सनातन धर्म के लिए, क्षत्रिय के लिए बाबा साहब ने हमेशा एक झंडा बुलंद किया और एक आवाज लगाई। अब उन दोगली राजनीति करने वालों को मैं ये बता देना चाहता हूं कि बहुत जल्द हिंदू राष्ट्र होगा और उसकी गूंज और उसका परिणाम उद्धव देख रहा है।
लेकिन संजय राउत ने कल ये बोला है कि देख लेंगे सभी शिवसैनिक पहले महाराष्ट्र में तो आ जाएं, अभी तो गुवाहाटी से ही तो बात कर रहे हैं।
संजय राउत क्या है? संजय राउत बताइए क्या है संजय राउत?
सांसद और प्रवक्ता हैं।
संजय राउत प्रवक्ता नहीं है, दलाल है वो, दलाल है कांग्रेस का, दलाल है शरद पवार का और दलाल है हिंदुत्व का, वो दलाल है।
दलाल है, दलाल, दलाल, हाँ दलाल है हिंदुत्व का है, दलाल है वो क्या है
आप पत्रकार महोदय मुझसे पूछते हो कि संजय राउत ये बोल रहा है, उसकी बात कहीं पूरी हुई?
भाई? हिंदुत्व की दलाली तो कर रहा है उनके गोद में बैठ करके।
नहीं हुई,
उसने जो किया कभी हुआ?
नहीं हुआ।
क्यों जी आप भूल गए पत्रकार महोदय, कांग्रेस की तीन बातें थी सत्तर साल में, करेंगे, देखेंगे, सोचेंगे। ये तीन भाषा, ये तीन उपदेश देती थी कांग्रेस। लेकिन अब समय का परिवर्तन होने लगा है, वो तीनों बातें नहीं, ऑन the spot फैसला होगा, उसी जगह पर फैसला होगा जो हिंदुत्व की बात नहीं करेगा। और वो कौन सी हिंदुत्व की बात करी? आप एक भी चैनल में बैठ के, एक भी न्यूज में कभी उसने हिंदुत्व की बात करी? नवनीत राणा के लिए उसने क्या बोला? रवि राणा के लिए उसने क्या बोला?
तेरह दिन, तेरह दिन का जेल कर दिया।
तो क्या उसको अच्छा लगता था?
नहीं,
क्या इस देश में हनुमान चालीसा बंद करेगा?
किसी का भी अधिकार नहीं है करने का।
है? जितने भी लोग सत्तर साल में कांग्रेस के साथ खड़े थे, आप जानते हैं उन्होंने क्यों छोड़ा?
क्यों छोड़ा?
कारण देखो, आज हर बच्चा, हर बच्चा, हर बड़ा, हर बूढ़ा हिंदुत्व के लिए बनना है। आप किसी के पास जाएंगे तो वो आते ही आपको बोलेगा नहीं राम राम, आज वो आपको बोलता है जय श्री राम।
ठीक है, मेरा एक सवाल ये है कि अब शिवसेना का नेतृत्व कौन करेगा? घमासान इस बात के लिए है, eknath shinde या uddhav thackeray?
देखिए मेरे बड़े भाई मदन लाल जी ने बोला,
जी, उन्होंने तो बोल दिया, मैं आपका पूछना चाहता हूँ।
सती का जब सती अपने पिता के यहां, जानते हैं ना, भस्म हो गई, और जब शिव को पता लगा कि सती जो है इस प्रकार से हुई, तांडव किया था ना, शिव का तांडव हो रहा है, और जो शिव का तांडव कर रहा है ना, वही वही सत्ता में बैठेगा और वही सत्ता को चलाएगा। उद्धव, इस ललकार को दिल्ली से सुन ले।
आप कैसे देखते हैं सर जो महाराष्ट्र में इस वक्त हो रहा है सब कुछ?
देखिए, स्वतंत्रता के बाद से ही इस देश को जहां हिंदू राष्ट्र घोषित किया जाना था, कांग्रेस के षड्यंत्र ने इसको छद्म धर्मनिरपेक्षता का राष्ट्र घोषित कर दिया। छद्म धर्मनिरपेक्षता का एकमात्र अर्थ है जो किसी धर्म को ना मानता हो और जो किसी धर्म को नहीं मानता वो विधर्मी होता है, वो असुर जाति का होता है। और बाला साहब ठाकरे ने जिन लक्ष्यों, जिन सपनों को लेकर के शिवसेना बनाई थी, बाला साहब ठाकरे की एक हुंकार से पाकिस्तान कांप जाता था। कांग्रेस ने सत्ता का लोभ दे करके uddhav thackeray को उसके हिंदुत्व से दूर किया, उसको छद्म धर्मनिरपेक्षता की चादर उड़ाई और उसको हिंदुत्व से पंगु बना दिया, जिसका परिणाम निकलता है आपके पालघर में दो साधुओं की नृशंस हत्या और सरकार मौन बनी रहती है, जिसका परिणाम निकलता है हनुमान चालीसा का पाठ करने वाले निर्दलीय सांसद नवनीत राणा की गिरफ्तारी करके जेल भेज देना। अरे ये तो कंस के राज में होता था, ये तो रावण के राज में होता था, तो क्या माने हम? uddhav thackeray ने कंस और रावण के राज्य की स्थापना की। और यदि ये सत्य है तो एकनाथ जी ने कंस और रावण के असुर राज के विरुद्ध जो एक दुदुम्बी बजाई है, उससे पुनः महाराष्ट्र में हिंदुत्व धर्म की स्थापना होगी। महाराष्ट्र में फिर से भगवा राज लहराएगा और महाराष्ट्र में फिर से बाला साहब ठाकरे, वीर सावरकर और महात्मा गोडसे का जो राष्ट्रवाद है वो गूंजेगा। और जो भी ये असुर प्रजाति के रूप में छद्म धर्म निरपेक्षता का चादर ओढ़ के शासन कर रहे हैं, इनका सर्वनाश होगा और फिर से वीर शिवाजी की वाणी महाराष्ट्र की धरती से गूंजेगी, जो पूरे देश के हिंदुत्व का नेतृत्व करेगी।
शिवसेना के टूटने का प्रमुख कारण क्या है जो आज ऐसी स्थिति देखने को मिल रही है शिवसेना की?
शिवसेना के टूटने का प्रमुख कारण जो बाला साहब ठाकरे ने कभी सत्ता के लिए शिवसेना नहीं चलाई, उन्होंने केवल हिंदुत्व के लिए चलाई। वो uddhav thackeray ने सत्ता के लिए शिवसेना का उपयोग किया, सत्ता हासिल की, और जिसके विरोध में बाला साहब आजीवन खड़े रहे, उस कांग्रेस की गोद में बैठ के सत्ता चलाई। ये तो वही बात हुई कि जो देवता की पूजा करता है वो जाकर के राक्षस की गोद में बैठ गया तो उसका देवत्व समाप्त हो गया। तो uddhav thackeray का देवत्व समाप्त हुआ, उनका हिंदुत्व समाप्त हुआ, उनका जो हिंदू, जो आपका जो शिवसेना से लगाव था हिंदू समाज का, वो खत्म हुआ।